दोस्तों, एक बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है जो आपके दिमाग में भी हो सकता है, मैं उसको आपको समझने में हेल्प करता हूँ, वो है Emergency Fund. अपातकालीन कोष भी उसको आप लोग बोलते हैं। ये कितना अमाउंट होना चाहिए कि आप किसी भी टाइप की इमरजेंसी में अपनी लाइफ को उसी स्टैंडर्ड के साथ जी पाएँ जिस स्टैंडर्ड में आप जॉब में रहते हुए, बिजनेस में रहते हुए जीते हैं। इसका एक एवरग्रीन Formula है दोस्तों, जो अगर मैं आपको बताऊंगा तो हो सकता है आपकी लाइफ में कुछ कंट्रीब्यूशन हो सकता है। दो टाइप के जॉब हो सकती हैं मार्केट में, दो टाइप के बिजनेस हो सकते हैं जहां पर आप एसोसिएटेड हो सकते हैं। एक तो ये कि रेगुलर बिजनेस है, रेगुलर जॉब, जो अगर छूट भी गई तो विद इन सिक्स मंथ आप उस टाइप की दूसरी जॉब रिकवर कर सकते हैं, ढूंढ सकते हैं, या उस टाइप का दूसरा रेगुलर बिजनेस आप कर सकते हैं। तो Formula क्या है उस रेगुलर बिजनेस या रेगुलर जॉब वालों के लिए, आपको अपने महीने का जितना भी खर्चा है उसका छः गुना, आप उससे छः से मल्टीप्लाई करेंगे, जो भी अमाउंट आएगा अपने मंथली एक्सपेंसेस का, मंथली खर्चे का, महीने का जो भी खर्चा आता है आपका, उसका छः गुना अमाउंट आपको रखना चाहिए अलग से। अब वो कहाँ रखना चाहिए? एफडी में नहीं रखना है, उसको लॉक नहीं करना है, नहीं तो एक्सेस नहीं मिलेगा आपको। आप आरडी में रख सकते हैं, सेविंग बैंक अकाउंट में रख सकते हैं, जब इमरजेंसी आएगी तो आपको उसको लेने के लिए एक्सेस होना चाहिए। दूसरा, अगर आप किसी स्पेशलाइज्ड प्रोफेशन में हैं जहाँ पर बहुत कंपटीशन है, बहुत रेयरली आपको जॉब मिलता है वो, या फिर बहुत रेयरली आप उस बिज़नेस को एक्सेस कर पाते हैं, ऐसे लोगों के लिए ये सिक्स परसेंट से काम नहीं चलेगा दोस्तों। हो सकता है छः महीने से ज़्यादा का टाइम लगे वहाँ पर रिटेन होने के लिए। तो आपको क्या करना है, थंब रूल क्या है, थंब रूल ये बोलता है कि कम से कम नौ गुना होना चाहिए आपके मंथली एक्सपेंसेस का। जो भी आपका महीने का खर्चा है उसका नौ गुना अमाउंट आप या तो इकट्ठा या फिर over the period of time वहाँ पर सेव करिए, ताकि ताकि कभी भी अगर वो प्रॉब्लम आए तो आप उस Emergency Fund की हेल्प से वो लाइफ को आप आगे सस्टेन कर सकते हैं। या तब तक जब तक आपका बिजनेस स्टेबल नहीं हो जाता, आपको स्पेशलाइज्ड जॉब नहीं मिल जाती, तब तक आप उसी लाइफ स्टैंडर्ड के साथ में वो अमाउंट के हेल्प से आप उसमें सस्टेन कर पाएंगे, लाइफ को जी पाएंगे और अपने खर्चे एडजस्ट कर पाएंगे। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। पसंद आए तो लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करना ना भूलें।